Hello students, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे CG board class tenth science chapter nine metals and metallurgy. इससे पहले वाले लेसन में हम लोग पढ़े हैं ना सब्सटेंसेस के बारे में, जैसे पहले के लेसन्स की बात कर लो या पहले के क्लासेस में हमने पढ़ा है कि सब्सटेंसेस को हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं प्योर सब्सटेंस में और मिक्सचर में। या तो प्योर सब्सटेंस होगा या मिक्सचर होगा। जो प्योर सब्सटेंस हैं वो क्या होते हैं, तो या तो वो एलिमेंट्स होंगे या वो कंपाउंड्स होंगे। और मिक्सचर क्या होगा, तो मिक्सचर में आपको बहुत सारे प्योर सब्सटेंसेस को जब हम लोग मिक्स कर देंगे तो जो ऑब्टेन हो रहा है वो। अब ये एलिमेंट्स या कंपाउंड्स में से जो एलिमेंट्स है उसके बारे में हम लोग चैप्टर फोर में बहुत डिटेल में पढ़े थे। उन लोग का वो एलिमेंट्स क्या है से लेकर के उनकी डिस्कवरी से लेकर के फिर उनके प्रॉपर्टी सारे सब कुछ हम लोग बहुत डिटेल में पढ़े थे। और वहाँ ये भी देखे थे कि एलिमेंट्स जो है वो मोर देन हंड्रेड हैं। तो ये जो एलिमेंट्स हैं वो जब एक दूसरे से कंबाइन होते हैं तो वो मिल करके मटेरियल्स फॉर्म करते हैं, ठीक है। बहुत सारे मटेरियल्स जो भी हमारे आसपास हैं वो सब इन्हीं एलिमेंट्स से बने हुए होते हैं। अब ये जो एलिमेंट्स हैं इसको हम लोग फर्दर क्लासीफाई कर सकते हैं metals एंड नॉन metals में। अब metals एंड नॉन metals में क्लासीफाई करना बहुत ईजी टास्क तो नहीं है। तो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि वो क्या ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिनके बेसिस पे हम लोग एलिमेंट्स को metals के फॉर्म में देख सकते हैं कि हाँ ये जो पर्टिकुलर एलिमेंट है वो मेटल है, वो कैसे हम लोग जान सकते हैं, ठीक है। सिर्फ metals के फॉर्म में देखेंगे। नॉन metals के लिए हम लोग फिर दूसरे और लेसन है यहाँ पे इसी बुक में आपके, जिसमें हम लोग नॉन metals को पढ़ेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे आपको सिर्फ metals को पढ़ना है। Now some physical properties of metals. किसी भी एलिमेंट को अगर हम लोग को आइडेंटिफाई करना है कि वो मेटल है या नहीं, तो वहाँ पे सबसे फर्स्ट थिंग हो जाता है कि हम लोग उसके physical properties को नोटिस करें। अब metals जो हैं उनके physical properties के बारे में हम लोग प्रीवियस क्लासेस में पढ़ के आए हैं। कुछ कुछ physical प्रॉपर्टीज़ हम लोग को ऑलरेडी पता है। क्या, जैसे कि metals जो हैं उनका लस्चर होता है, मतलब शाइन होता है। metals को हम लोग बीट करके थिन शीट्स बना सकते हैं, फॉइल्स बना सकते हैं, उनको उनके वायर्स बना सकते हैं। metals जो हैं वो कंडक्टर्स होते हैं हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के। जब मेटल किसी मेटल में किसी भी मतलब मेटल का जो सरफेस है उसको अगर हम लोग स्ट्राइक करें, किसी भी चीज़ से अगर स्ट्राइक करें तो वो साउंड प्रोड्यूस करते हैं। दैट मीन्स metals जो हैं वो सोनोरस होते हैं। इसके अलावा metals जो हैं उनका हाई टेम्परेचर पे वो मेल्ट होते हैं, मतलब मेल्टिंग पॉइंट उनका हाई होता है। ये सारे physical प्रॉपर्टीज़ हम लोग ऑलरेडी इनके बारे में पढ़ चुके हैं, उसको जानते हैं। तो चलो कुछ एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं जिससे हम लोग इन physical प्रॉपर्टीज़ को और भी ज़्यादा डिटेल में जान पाएँ। तो यहाँ दिया है एक्टिविटी वन। इसमें आपको क्या करना है कि अपने सराउंडिंग से कुछ सैम्पल्स कलेक्ट करने हैं कुछ metals के, जैसे कि आयरन, एल्यूमिनियम, कॉपर, जिंक, ठीक है। इनमें से कोई भी हम लोग को जो भी अवेलेबल है, इनके अलावा अगर कोई दूसरा मेटल अवेलेबल है तो उसके सैम्पल्स भी कलेक्ट कर सकते हैं। अब आप वहाँ पे ऑब्जर्व करो कि क्या metals का लस्चर है, क्या सबका लस्चर है, सारे metals में सब शाइन कर रहे हैं, क्या सारे ही metals को बीट करके हम लोग थिन शीट्स या फिर फॉइल्स बना पा रहे हैं।
देखो, जब हम लोग ये सैम्पल्स कलेक्ट कर रहे हैं उस टाइम आपको ध्यान रखना है कि आप सिर्फ metals उठाएं, एलॉयज़ ना उठा लें। अब एलॉयज़ क्या हैं, तो इसके बारे में आपको अगर एकदम जनरल थोड़ा बहुत जैसे याद है तो एलॉयज़ जो है वो होमोजीनस मिक्सचर होते हैं metals एंड metals के या फिर metals एंड नॉन metals के। तो ऐसे मिक्सचर्स आपको नहीं लेने हैं, आपको प्योर metals लेने हैं। नाउ देखो, अब जो हम लोग प्रॉपर्टीज़ देख रहे हैं, जैसे यहाँ पे उसके लस्चर की बात कर रहे हैं, मेलिबिलिटी, डक्टिलिटी की बात कर रहे हैं, तो जैसे ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो आइडेंटिकल तो नहीं होंगे, ठीक है, आइडेंटिकल नहीं होंगे सारे metals में। जैसे metals जो हैं वो लस्चरस होंगे, ये सारे ही metals का शाइन होगा, लेकिन सब इक्वली शाइन नहीं कर रहे होंगे, अलग अलग लस्चर होगा सबका। तो इसलिए बोल रहे हैं कि metals की प्रॉपर्टीज़ जो है वो सिमिलर तो हैं लेकिन आइडेंटिकल नहीं होती हैं। Now the wires of different electrical appliances are made up of which metal और metals. जो भी हम लोग इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस यूज़ करते हैं उसके जो वायर्स हैं वो कौन से metals के बने हुए होते हैं? सब तो सारे के सारे वायर्स जो हैं वो हम लोग किसी भी मेटल से तो नहीं बना देते हैं, ज़्यादातर की कॉपर या फिर एल्यूमिनियम देखने के लिए मिलेगा। जो हाउस होल्ड वायरिंग होता है वहाँ पे कौन सा मेटल यूज़ हो रहा है, तो कॉपर एल्यूमिनियम ही नॉर्मल केस में ज़्यादा यूज़ होता है। हाई टेंशन वाले वायर्स होते हैं उनमें कौन सा मेटल यूज़ हो रहा है, तो हाई टेंशन जैसे कि जहाँ पे ज़्यादा मतलब मान लो कि बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जहाँ से पास हो रही है या बहुत हाई हीट जिसको टेंडर करना पड़ रहा है, इस टाइप के जो भी हम लोग जहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, तो जैसे कि जो बल्ब है उसका फिलामेंट होगा तो वहाँ पे हम लोग टंगस्टन मेटल यूज़ करते हैं। उसके बाद वो सारे metals कौन से हैं जो कुकिंग यूटेंसिल्स में यूज़ हो रहे हैं, तो कुकिंग यूटेंसिल्स में हम लोग एल्यूमिनियम को ज़्यादा यूज़ करते हैं। यानी कि metals जो हैं स्पेसिफिक metals का अपना अपना स्पेसिफिक पर्पस है, ठीक है। हर जगह पे हम लोग हर मेटल यूज़ नहीं कर सकते, सेम मेटल को हम लोग सारे पर्पसेस में यूज़ नहीं कर सकते, हर मेटल के लिए एक स्पेसिफिक पर्पस रहता है। You must be thinking that there may be more than one reason for selecting a particular metal for a specific task. किसी भी एक स्पेसिफिक टास्क के लिए किसी एक पर्टिकुलर मेटल को सिलेक्ट करने के लिए मोर देन वन रीजंस होते हैं, सिर्फ एक ही रीज़न नहीं है कि हम लोग सिलेक्ट कर लिए। जैसे कि सिल्वर है वो बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, तो क्या हम लोग जो वायर्स बनाएंगे, हाउस होल्ड वायरिंग होगा या फिर जो भी हम लोग यूज़ करेंगे वायर्स के फॉर्म में, तो क्या सिल्वर को यूज़ कर लेंगे कि हाँ वो तो बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का तो इसी को यूज़ कर लेते हैं? नहीं होगा ना, सिल्वर को यूज़ नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि सिर्फ इसी प्रॉपर्टी के बेसिस पे तो हम लोग उसको सिलेक्ट नहीं कर सकते, उसकी एक और प्रॉपर्टी है और वो ये है कि वो इकोनॉमिकली बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होता है। अब उस कॉस्ट को हर कोई तो अफोर्ड नहीं कर सकता, इसलिए क्या होगा कि सिल्वर को यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो ऑल दो वो बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन हम लोग इकोनॉमिक रीजंस की वजह से उसको यूज़ नहीं कर सकते। इसलिए मोर देन वन रीज़न होता है किसी भी सब्सटेंस को, किसी भी मेटल को, किसी भी स्पेसिफिक टास्क के लिए चूज़ करना हो तो, ठीक है। इसलिए हम लोग उसको यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहे हैं, बल्कि हाँ सिल्वर को फिर हम लोग ऑर्नामेंट्स बनाने में यूज़ कर लेते हैं। Now we know that metals are malleable, ductile, conductors of heat and electricity, have high melting and boiling points and produce sonorous sound. ये सारा जो है वो उनका physical प्रॉपर्टी है। But some of the characteristics are also found in some non metals. अब यही कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ कुछ नॉन metals में भी देखने मिल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल डायमंड, ये तो नॉन मेटल है, कार्बन का एलोट्रॉप है।
और कार्बन तो नॉन मेटल होता है, तो डायमंड एक नॉन मेटल है, लेकिन तब भी इसका शाइन होता है, लस्टर इसमें प्रेजेंट है और ये भी थर्मल कंडक्टर है। Metals थर्मल कंडक्टर थे और metals ना शाइनी होते थे, तो ये तो नॉन मेटल है, तो भी इसका सेम प्रॉपर्टी है। इसके अलावा कार्बन का एक दूसरा एलोट्रॉप जिसको ग्रेफाइट बोलते हैं, जो ग्रे कलर का सब्सटेंस है, जो पेंसिल के लिड में यूज़ करते हैं, ये ग्रेफाइट भी तो नॉन मेटल है, तब भी वो कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, जबकि इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर्स तो metals थे। उसके बाद आयोडीन जो कि एक नॉन मेटल है, वो शाइनी क्रिस्टल्स के फॉर्म में प्रेजेंट रहता है, तो शाइन तो metals का होता है। इसीलिए metals को या फिर किसी भी एलिमेंट को जब हम लोग क्लासीफाई कर रहे हैं कि हाँ वो मेटल है या नॉन मेटल है, तब सिर्फ और सिर्फ उनके फिजिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे हम लोग क्लासीफाई नहीं कर सकते। उसके लिए हम लोग को उसके केमिकल प्रॉपर्टीज़ को भी स्टडी करना पड़ेगा। तो अब देखते हैं हम लोग chemical properties of metals. We have seen that there are many similarities but some differences in the physical properties of metals. जब हम लोग metals की physical प्रॉपर्टीज़ पढ़े तो वहाँ पे क्या देखने के लिए मिला, सारे metals का जो फिजिकल प्रॉपर्टी है वो सिमिलर है, लेकिन कुछ कुछ डिफरेंसेस भी उनमें प्रेजेंट है। तो क्या वैसे ही उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में भी होगा? देखो, we learn a little more about the reactivity of metals by looking at their historical development. Metals का हिस्टोरिकली जैसे जैसे डेवलपमेंट हुआ या जैसे जैसे हम लोग बोल सकते हैं डिस्कवरी हुआ है, वैसे वैसे उस बेसिस पे हम लोग उनके रिएक्टिविटी के बारे में और ज़्यादा समझ सकते हैं। Through this study we try to understand for how long human beings have been using metals and their ease of availability. यानी कि इससे इस, इस स्टडी से हम लोग को सिर्फ उनका ये सारा प्रॉपर्टी मतलब रिएक्टिविटी ही नहीं, बल्कि ये भी समझ में आएगा कि हाँ ह्यूमन बींग्स जो है वो metals को कितने टाइम से यूज़ करते हुए आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे आपको ये टेबल दिख रहा है ना, इसमें आपको दिखेगा एलिमेंट्स के नेम लिखे हैं और वो कौन से एरा तक वो डिस्कवर हो चुके थे वो लिखा हुआ है, और अर्थ क्रस्ट में वो कितना अमाउंट में अवेलेबल है, कितने परसेंटेज पे वो लिखा हुआ है। तो जैसे गोल्ड है, गोल्ड का डिस्कवरी यहाँ पे सबसे पहले हुआ है सिक्स थाउजेंड बी सी, बहुत ही पुराना मतलब ये डेट है। और कॉपर, कॉपर का four thousand two hundred B C एक प्रॉपर एक एज था जिसको कॉपर एज बोलते थे। हिस्ट्री में आप लोग पढ़े हैं ना, एस एस टी में पढ़े होंगे कॉपर एज। तो कॉपर का डिस्कवरी यहाँ तक हो गया है। कॉपर के बाद silver, then lead, tin, zinc, iron, mercury, ऐसे करके मतलब एलिमेंट्स जो हैं वो डिस्कवर होते गए हैं। अब because of the difference in the chemical properties of metals, the era when humans were able to obtain them in pure form is also different. Table one में जो हम लोग को दिख रहा है कि एलिमेंट्स इस फॉर्म में डिस्कवर होते गए हैं, कहाँ सिक्स थाउजेंड बी सी से लेकर के ये एटीन ट्वेंटी फाइव बी सी हम लोग को दिख रहा है एल्यूमिनियम का डिस्कवरी। तो ये इसलिए है क्योंकि इनके केमिकल प्रॉपर्टीज़ में डिफरेंसेस हैं, इनके रिएक्टिविटी में डिफरेंसेस हैं, उसके बेसिस पे ही इनका डिस्कवरी होता गया है। अब कैसे, तो उसको और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। प्रीवियस क्लास में हम लोग डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के बारे में पढ़ के आए हैं। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या हो रहा था, जैसे एक एग्जांपल है कि कॉपर जो है, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन जो है, अगर उसमें हम लोग जिंक के पीसेस डाल देते हैं तो वो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को, मतलब कॉपर को सॉल्यूशन में से रिप्लेस डिस्प्लेस कर देता है। लेकिन अगर जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन है और उसमें मैं कॉपर ट्यूनिंग्स डाल दूँ, तब वो सॉल्यूशन में से जिंक को डिस्प्लेस नहीं कर पाता है। तो आखिर वो क्या रीज़न था कि जिंक जो है वो कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया, लेकिन कॉपर जो है वो जिंक को डिस्प्लेस नहीं कर पाया? कोई तो रीज़न रहा होगा, और ये रीज़न भी हम लोग पढ़ के आए हैं। अगर आप रिकॉल कर पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको याद नहीं आ रहा है तो इसका आंसर देने से पहले मैं आपको डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस के और कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाती हूँ।
एक्टिविटी 2 परफॉर्म करना है। यहाँ पे टीचर्स के लिए एक नोट दिया हुआ है तो वो मैं अपने लिए पढ़ लेती हूँ। बीकर में आपको नहीं, बीकर में मुझे Solution बनाना है 2 ग्राम कॉपर सल्फेट का 100 एम एल water में, और वैसे ही दूसरे बीकर्स में Solution बनाना है, सेम 100 एम एल water लेना है, लेकिन इस बार कॉपर सल्फेट की जगह पे एक बार जिंक सल्फेट, एक बार आयरन सल्फेट और एक बार सोडियम क्लोराइड मिलाना है, ठीक है। अब ये करके ये टीचर्स आपके आपको देंगे। इसके आगे का एक्टिविटी आपको परफॉर्म करना है। अब इसमें क्या करना है, आपको 6 टेस्ट ट्यूब्स लेने हैं, A B C D E and F, ऐसे उसको लेबल कर देना है। उसके बाद टेस्ट ट्यूब ए और बी में 5 M L copper sulphate solution डालना है। टेस्ट ट्यूब सी और डी में 5 M L zinc sulphate solution डालना है। टेस्ट ट्यूब ई में 5 एम एल आयरन सल्फेट और टेस्ट ट्यूब एफ में 5 M L sodium chloride solution add करना है। अब टेस्ट ट्यूब ए में 2 से 3 आयरन नेल्स या फिर ऑल पिन्स डालने हैं। टेस्ट ट्यूब बी में जिंक ग्रैनुअल्स डालने हैं। टेस्ट ट्यूब सी में कॉपर ट्यूनिंग्स डालने हैं। टेस्ट ट्यूब डी में मैग्नीशियम रिबन और टेस्ट ट्यूब ई और एफ में जिंक ग्रैनुअल्स डाल देने हैं। अब यहाँ फिगर 1 में वो चीज़ अच्छे से दिखाया हुआ है, ठीक है। सारे टेस्ट ट्यूब में यहाँ लेबल दिख रहा है आपको, A B C D E F label लिखा हुआ है। सब में क्या क्या Solution है वो यहाँ पे लिखा हुआ है। जो सामने 2 में कॉपर सल्फेट बोला था, उसके बाद 2 में जिंक सल्फेट, फिर एक में आयरन सल्फेट और एक में सोडियम क्लोराइड, फिर किसमें आपको क्या डालना है वो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। ये इसका डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन हो गया। अब इसके बाद आपको ऑब्जर्व करना है इन सारे टेस्ट ट्यूब को 5 से 10 मिनट्स के बाद में क्या क्या चेंजेस आपको दिख रहे हैं metals के अपीयरेंस में या Solution के अपीयरेंस में। मतलब जो मेटल हम लोग उसके अंदर डाले वो पहले कैसा दिख रहा था और जो Solution वहाँ पे था वो पहले कैसा दिख रहा था, ये चेंजेस को आपको नोटिस करना है। क्या कहीं पे प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहा है ये देखना है। और can you tell which metal is displacing another metal from the salt solution, तो कौन से सॉल्ट Solution में जो मेटल है वो दूसरे मेटल को डिस्प्लेस कर रहा है। अब यहाँ आपको ऑब्जर्वेशन में मिलेगा क्या कि जो टेस्ट ट्यूब ए था उसमें हम लोग क्या डाले थे, कॉपर सल्फेट Solution और अंदर में ऑलपिन्स या फिर आयरन नेल्स, मतलब ओवरऑल हम लोग आयरन डाले थे वहाँ पे। तो ये जो आयरन है वो डिस्प्लेस कर देगा कॉपर को from the copper sulphate solution. Test tube B में जो जिंक है वो डिस्प्लेस कर देगा कॉपर को from the copper sulphate solution, यानी कि दोनों ही टेस्ट ट्यूब में से जो कॉपर था वो डिस्प्लेस हो चुका है, एक बार जिंक के थ्रू और एक बार मतलब एक बार आयरन के थ्रू और एक बार जिंक के थ्रू। उसके बाद टेस्ट ट्यूब सी में डिस्प्लेसमेंट देखने के लिए नहीं मिलेगा, वहाँ पे जिंक का Solution था और हम लोग कॉपर डाले हुए थे, तो कॉपर जो है वो जिंक को डिस्प्लेस नहीं कर पाया। टेस्ट ट्यूब डी में मैग्नीशियम जो है वो डिस्प्लेस हो जाएगा जिंक के थ्रू। उसके बाद टेस्ट ट्यूब ई में हम लोग देखेंगे कि टेस्ट ट्यूब ई में हम लोग आयरन सल्फेट का Solution लिए हैं तो वो भी जो है वो डिस्प्लेस हो जाएगा जिंक के थ्रू। अब टेस्ट ट्यूब सी में डिस्प्लेसमेंट नहीं दिखा और टेस्ट ट्यूब एफ में भी आपको डिस्प्लेसमेंट नहीं दिखेगा, जिंक जो है वो डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा किसको, सोडियम को, सोडियम क्लोराइड लिए थे क्योंकि वहाँ पे, तो वो उसको डिस्प्लेस नहीं कर पाया। ये सारा एक्सप्लेनेशन जो मैं अभी दी, अगर वो नहीं समझ में आया है तो फिगर को देखते देखते आप उसको दोबारा से सुनिए तो फिर समझ में आएगा कि मैं क्या बोल रही हूँ।
इस पूरे ऑब्जर्वेशन से हम लोग को ये समझ में आया कि जो metals हैं वो डिस्प्लेस करते जाते हैं एक दूसरे को, लेकिन जो मोर रिएक्टिव मेटल है वो लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर देता है। यही चीज़ तो पढ़े थे हम लोग प्रीवियस क्लास में। वही क्वेश्चन तो यहाँ पे हम लोग से ये पूछ रहा था ना कि ये जो है कॉपर का सॉल्यूशन कॉपर को जिंक डिस्प्लेस कर दे रहा है, लेकिन जिंक को कॉपर डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा है, रीज़न क्या है? तो रीज़न ये है कि जिंक मोर रिएक्टिव मेटल है and more reactive metals less reactive metals को डिस्प्लेस कर देते हैं, इसलिए यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट देखने के लिए मिल रहा था। तो इसी बेसिस पे जब हम लोग बहुत सारे एलिमेंट्स को आपस में ऐसे रिएक्ट करा के देखें और डिस्प्लेसमेंट कौन किसका करा पा रहा है, उस बेसिस पे फिर एक सीरीज़ बन के आता है जिसको कि हम लोग activity series या फिर रिएक्टिविटी series बोलते हैं। इस सीरीज़ में जब हम लोग टॉप से बॉटम की तरफ मूव करेंगे तो जो रिएक्टिविटी है वो डिक्रीज़ होते जाता है। उस बेसिस पे लिथियम जो है वो हाईली रिएक्टिव या मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट यहाँ पे है या मेटल है, पोटेशियम उससे कम, सोडियम उससे कम, फिर वैसे ही कैल्शियम उसके नीचे आ जाएगा। तो ऐसे करते करते डिक्रीज़ होते जाएगा इनका रिएक्टिविटी। एंड लास्ट में आपको यहाँ पे दिखेगा कि प्लैटिनम जो है वो लीस्ट रिएक्टिव मेटल है। तो यहाँ से आप याद कर लेना मोस्ट रिएक्टिव और लीस्ट रिएक्टिव को। और ऐसा नहीं है कि आपको पूरा सीक्वेंस में एकदम याद ही रहे कि हाँ कहाँ पे क्या है, कम से कम इतना आइडिया तो रहे आपको कि हाँ कौन सी चीज़ें नीचे थी रिएक्टिविटी series में, कौन सी ऊपर थी, या फिर मान लो कि आयरन और कॉपर का अगर पोजीशन आपको याद रह जाए कि हाँ आयरन ऊपर था कॉपर नीचे था, इतना कम से कम कंपैरिजन में याद रहे उतना सफिशियंट है आपके लिए, ठीक है। इसी वाले टेबल को या फिर इसी सीरीज़ को हम लोग activity series बोल रहे हैं। Now table number two tell us that lithium is more reactive metal and platinum is least reactive metal. यहाँ से देखने मिल गया। It also help us to compare two metals. Compare भी कर सकते हैं, जैसे कि आयरन जो है वो ऊपर है और सिल्वर जो है वो नीचे है, तो सिल्वर जो है वो कम रिएक्टिव है और आयरन जो है वो इससे ज़्यादा रिएक्टिव है, तो हम लोग कंपेयर भी कर सकते हैं। The metals that occur above hydrogen in the reactivity series can displace hydrogen gas from dilute acids. तो जब हम लोग डाइल्यूट acids बनाते हैं, जैसे डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले लिए, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड मतलब एच सी एल। अब हाइड्रोजन यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है, इसके ऊपर जो भी सारे metals प्रेजेंट है ना, अगर उसको हम लोग इस सॉल्यूशन में डालेंगे तो वो क्या करेगा, हाइड्रोजन को रिप्लेस करके खुद उसकी जगह पे आ जाएगा। लेकिन इन लोग जो हैं वो सेम चीज़ नहीं कर पाएंगे। तो हाइड्रोजन के ऊपर वाले जो हैं वो हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव हैं। ऑब्वियसली जो ऊपर साइड है वो मोर रिएक्टिव है, इसलिए हाइड्रोजन से ज़्यादा जो रिएक्टिव है वो इवन एसिडिक फॉर्म में हाइड्रोजन को भी रिप्लेस कर देते हैं। Now if we compare the metals seen in activity series, यानी कि टेबल टू पॉइंट, टेबल टू में जो भी metals हम लोग को दिख रहे हैं उसको अगर हम लोग कंपेयर करें with when they were obtained in the pure form, यानी कि टेबल वन में जो प्रेजेंट थे उसमें, तो हम लोग को रियलाइज़ होगा कि जो मोस्ट रिएक्टिव metals हैं जैसे कि सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम, वो कहाँ हैं, वो बहुत लेट से हम लोग उसको डिस्कवर कर पाए हैं, उसका डिस्कवरी जो है वो बहुत लेट से हुआ है। नहीं समझ रहे हो तो यहाँ पे देखो, ये है टेबल नंबर टू जिसकी बात हो रही है, और यहाँ पे देखोगे तो ये है टेबल नंबर वन जिसकी बात हो रही है। तो यहाँ आप टेबल नंबर वन में देखो सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम कहाँ है, नीचे प्रेजेंट है। अब यहाँ पे आओ।
यहाँ पे देखोगे आप तो सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, लिथियम, यही था शायद, ये सब अब कहाँ है, तो ये ऊपर प्रेजेंट है। यानी कि जो ज़्यादा रिएक्टिव metals हैं उनका डिस्कवरी कब हुआ है, तो लेट से हुआ है, ठीक है। जो ज़्यादा रिएक्टिव है उनका डिस्कवरी लेट से हुआ है, उसी चीज़ को यह यहाँ पे बोल रहा है। अब ऐसा क्यों हुआ, तो जो ज़्यादा रिएक्टिव है ऑब्वियसली वो क्या होगा कि वो हमेशा रिएक्ट कर लेगा और प्योर फॉर्म में तो अवेलेबल रहेगा ही नहीं, प्योर फॉर्म में वो मिलेगा ही नहीं, हमेशा क्या करेगा, किसी और के साथ में रिएक्ट करके वो कंपाउंड बनाया हुआ है। अब इस कंपाउंड से अब उसको एलिमिनेट करने में तो टाइम लगेगा, तब तो इतना ज़्यादा टेक्निक वगैरह डेवलप हुआ ही नहीं था। जैसे कि यहाँ पे देखो, the reason that metals were used in is that they were found in elemental या फिर प्योर फॉर्म इन नेचर। जो एलिमेंटल या प्योर फॉर्म में मिल जा रहे थे, जो लीस्ट रिएक्टिव हैं वो प्योर फॉर्म में मिल जा रहे हैं, तो उनको हम लोग ऑब्टेन कर ले रहे हैं। लेकिन वहीं पे दूसरे जैसे कि आयरन है, ठीक है, आयरन जो है वो हेमेटाइट या मैग्नेटाइट अभी हम लोग पढ़ेंगे, इस ओर के फॉर्म में वो प्रेजेंट रहता है, मतलब मिक्सचर में प्रेजेंट है, वो प्योर स्टेट में नहीं है वो, ठीक है, मिक्सचर में प्रेजेंट है। अब इस आयरन को इनमें से एक्सट्रैक्ट करने के लिए बहुत ही हाई टेम्परेचर का रिक्वायरमेंट है। अब ये टेम्परेचर उस वक्त तो हम लोग प्रोवाइड करा ही नहीं सकते थे, मतलब ह्यूमन बींग्स उस टाइम पे प्रोवाइड नहीं करा सकते थे जब उनको फायर का डिस्कवरी ही नहीं किए होंगे, या फिर जब वो कोल का या कोक का डिस्कवरी ही नहीं किए होंगे। मान लो फायर डिस्कवर कर भी लिए तो क्या पत्थर से घिस घिस के आग जला करके फिर आयरन को थोड़ी ना वो लोग वहाँ पे पिघला पाते, बहुत ज़्यादा उसके लिए चाहिए फायर। तो कोल का डिस्कवरी हुआ, जब कोल डिस्कवर हुआ तो हाँ अब कोल जला देंगे बहुत सारा तो बहुत हाई टेम्परेचर वहाँ पे प्रोड्यूस हो जाएगा। अब उस हाई टेम्परेचर का यूज़ करके हम लोग आयरन को मेल्ट कर सकते हैं एंड इसमें से सेपरेट करके निकाल सकते हैं। इसीलिए जो मोस्ट रिएक्टिव metals हैं वो सारे क्योंकि कंपाउंड्स के फॉर्म में प्रेजेंट थे तो उनको निकालने के लिए रिसोर्सेज चाहिए थे, इसलिए वो धीरे धीरे बाद में डिस्कवर हुए। और जो लेस रिएक्टिव हैं वो प्योर फॉर्म में अवेलेबल रहते थे, इसलिए बहुत पहले वो डिस्कवर हो गए थे। अब जिंक, मर्क्यूरी, जिंक, टिन, ये जो metals हैं वो सिंपली उनके जो भी ओर्स हैं उनको हीट करने से ऑब्टेन हो जाते हैं। जैसे आयरन भी हीट करने से ऑब्टेन हो जा रहा है, लेकिन दूसरे metals जैसे कि सोडियम या पोटेशियम है वो जो है उनको सिर्फ हीट करने से भी वो ऑब्टेन नहीं होता है, फिर इसके लिए और भी दूसरे केमिकल मेथड्स जो हैं वो रिक्वायर्ड होते हैं। तो चलो पढ़ते हैं अब हम लोग रिएक्टिविटी series को और डिटेल में, जिससे समझ में आएगा कि metals जो हैं वो कैसे केमिकल रिएक्शंस जो हैं वो देते हैं, उनके केमिकल रिएक्शंस को और ज़्यादा हम लोग समझ पाएंगे। ठीक है, रिएक्टिविटी series पे डिपेंड करेगा या फिर जो activity series है उस पर डिपेंड करेगा कि वो केमिकल रिएक्शंस को कितना फास्ट दे रहे हैं या स्लो दे रहे हैं, वो सारा चीज़। तो फर्स्ट यहाँ पे केमिकल रिएक्शन है, what happens when metals are burnt in air. जब air में metals को बर्न किया जाता है तो क्या होता है, तो जो मोस्ट रिएक्टिव metals हैं जैसे कि सोडियम, पोटेशियम या लिथियम, ये बहुत ही रैपिडली रिएक्ट करते हैं ऑक्सीजन के साथ। यानी कि बस हम लोग उसको अगर ओपन छोड़ दें ना तो भी वो तुरंत से रिएक्ट कर लेते हैं air में, क्योंकि air में तो ऑक्सीजन प्रेजेंट रहता है। तो क्या करते हैं वो लोग तुरंत रिएक्ट कर लेते हैं और ऑक्साइड्स बना लेते हैं। देखो metals are burnt in air का मतलब है air के साथ बर्न करना मतलब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कराना, ठीक है, किसी भी चीज़ को बर्न कर रहे हैं मतलब ऑक्सीजन के साथ वो रिएक्ट कर रहा है। तो ये सारे metals जो कि मोस्ट रिएक्टिव है, जो रिएक्टिविटी series में ऊपर थे, वो क्या होते हैं कि हम लोग सिर्फ उसको ओपन छोड़ देंगे air में तो भी वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर लेते हैं। इसलिए हमेशा उसको केरोसिन में डिप करके रखा जाता है ताकि वो air के कॉन्टैक्ट में नहीं आए। अब ये जो ऑक्साइड्स हैं सोडियम के या पोटेशियम के, वो water में डिजॉल्व होकर के एल्कलीज बना लेते हैं। एल्कलीज मतलब वो सारे बेस जो water में सोल्यूबल हैं। तो ये जो सोडियम है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट किया तो सोडियम ऑक्साइड बना, ये सोडियम ऑक्साइड water में डिजॉल्व होकर के सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा जो कि एल्कली है।
वैसे ही आपको केमिकल इक्वेशन लिखना है जब पोटेशियम रिएक्ट कर रहा है ऑक्सीजन के साथ, तो लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पोटेशियम को के से डिनोट करते हैं, सिंबल के है, और इसका आपको रिएक्शन कराना है ऑक्सीजन के साथ में, तो क्या बनेगा, जैसे यहाँ पे सोडियम का ऑक्साइड बना है वैसे ही पोटेशियम का ऑक्साइड बनेगा के टू ओ, ठीक है, इससे ये ऑब्टेन हो रहा है। अब आपको एक बैलेंस्ड इक्वेशन देना है तो बैलेंस करेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा है ऑक्सीजन दो है और यहाँ पे सिंगल है, तो आप यहाँ पे टू लिख दो। उसके बाद अब यहाँ पे के जो है वो फोर हो गया है और यहाँ सिंगल है तो हम लोग यहाँ पे फोर लिख देंगे। तो ओवरऑल आपका इक्वेशन बनेगा four K plus O two gives two K two O. ये आपका बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन हो गया। Now we know that some relatively less reactive metals, for example magnesium, react slowly with oxygen um, present in air but burn rapidly with white flames when heated. अब जैसे ये जो है वो मोस्ट रिएक्टिव थे, अब इनसे जो थोड़ा कम रिएक्टिव है, एग्जांपल मैग्नीशियम दिया है, ये जो है वो ऑक्सीजन के साथ में थोड़ा स्लोली रिएक्ट करेगा। इनको सिर्फ ओपन रख देने से रिएक्ट कर लिए, लेकिन वहीं ये जो है उसको थोड़ा सा हम लोग को हीट देना पड़ेगा, ठीक है। जब उसको फ्लेम के कॉन्टैक्ट में लेकर के आते हैं या उसको हीट देते हैं तो क्या होता है, वो वाइट फ्लेम के साथ में बर्न होगा और साथ ही में वो बहुत रैपिडली बर्न होगा, ठीक है, बहुत तेज़ी से बर्न होता है और वाइट फ्यूम्स देता हुआ वो एकदम निकलता है, बहुत सारे वाइट वाइट धुएँ निकलते हैं, इसलिए हम लोग उसको फायर क्रैकर्स में यूज़ करते हैं। देखना जब भी क्रैकर्स को हम लोग जलाते हैं तो क्या होता है, वाइट वाइट फ्यूम्स निकलते हैं, तो वहाँ पे मैग्नीशियम प्रेजेंट रहता है, इसलिए ये सारा इफेक्ट हम लोग को देखने के लिए मिलता है। तो पहला जो ज़्यादा रिएक्टिव थे वो तुरंत रिएक्ट कर दिए एयर में ही, जो थोड़ा उससे कम रिएक्टिव है मैग्नीशियम उसको थोड़ा सा हीट देने से वो रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। एक्टिविटी थ्री उसके लिए दिया है। ब्राइट कलर फ्लेम जो है वो प्रोड्यूस होता है कंबशन से। तो देखो मैग्नीशियम रिबन को जब हम लोग बर्न कर रहे हैं ना, यहाँ पे एक्टिविटी में देगा मैग्नीशियम रिबन को बर्न किया जा रहा है तो यहाँ से बहुत ब्राइट फ्लेम्स निकल रहे हैं। आइज़ के लिए वो थोड़ा हार्मफुल है, इसलिए केयरफुल रहना है इस एक्टिविटी को परफॉर्म करते टाइम। तो आपको टू से थ्री इंच लॉन्ग मैग्नीशियम रिबन लेना है और अगर उस मैग्नीशियम रिबन पे वाइट लेयर आपको देखने के लिए मिल रहा है तो उस रिबन को डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डिप कर देंगे और थोड़े ही देर के लिए डिप करेंगे और उसके बाद उसको रिमूव कर देंगे। उसके बाद आपको उसको क्या करना है कि कोई भी उससे क्या बोलते हैं फिल्टर पेपर से रब करके और उसके बाद उसको यूज़ कर सकते हैं। इसको आपको बहुत ज़्यादा देर के लिए सोक नहीं करना है क्योंकि जो मैग्नीशियम है वो तुरंत से ही रिएक्ट कर लेगा फिर एसिड के साथ में। और सोक करने के बाद आप हमेशा रिबन को फिल्टर पेपर से क्लीन करके उसके बाद ही हीट करेंगे स्पिरिट लैम्प के ऊपर। तो जब आप ऐसा करोगे तो क्या होगा कि वो वाइट फ्यूम्स बनाएगा। अब ये जो फ्यूम्स आ रहे हैं और उसके अलावा जो वो बर्न हो रहा है तो बर्न होकर के नीचे ऐश कलेक्ट होगा, तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट किया है मैग्नीशियम, उससे ऐश बना है, यानी कि वो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना है। अब आपको मॉइस्ट लिटमस पेपर लेकर के आना है कहाँ पे, तो वो जो वाइट स्मोक निकल रहा है वहाँ पे, और उसके बाद आपको टेस्ट करना है, मतलब उस स्मोक का क्या करना है, आपको नेचर टेस्ट करना है लिटमस पेपर के हेल्प से। तो जो वाइट स्मोक है वो क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है। तो लिटमस पेपर जो है वो कौन सा था, ब्लू या रेड, दोनों आपको लेके आना है वन बाई वन, ठीक है। और मॉइस्ट इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम लोग पहले भी पढ़े हैं कि मॉइस्ट होगा, एक्वस फॉर्म में रहेगा जब कोई सब्सटेंस तो ही वो आयंस रिलीज़ करता है, और आयंस रिलीज़ करेगा तभी तो वो एसिडिक या बेसिक प्रॉपर्टी शो करेगा। तो यहाँ पे इसलिए हम लोग को मॉइस्ट पेपर लेके आना है। तो ब्लू और रेड दोनों से सेपरेटली एक एक करके चेक करेंगे कि ये जो मैग्नीशियम का ऑक्साइड है वो एसिडिक नेचर का है या बेसिक नेचर का है। ना one thing you must note, अभी एकदम अच्छे से याद कर लो कि जो भी metals के ऑक्साइड होते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं जनरली, ठीक है। यूजुअली ऐसा बोलोगे कि एकदम ज़रूरी नहीं कि सब बेसिक ही हो, लेकिन मैक्सिमम जो है यूजुअली जो है वो बेसिक नेचर के होते हैं।
अब रूम टेम्परेचर पे जिंक, लेड या एल्यूमिनियम, ये सारे metals जो हैं वो ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट करते हैं और वो भी ऑक्साइड्स बनाते हैं, वो डिपॉजिट हो जाता है उनका लेयर जो है उनके सरफेस के ऊपर, ठीक। कौन कौन से, जिंक, लेड और एल्यूमिनियम, इसके ऑक्साइड्स क्या है, ऑक्साइड बनाएंगे तो वो ऑब्वियसली इसी मेटल के सरफेस पे डिपॉजिट हो जाता है। लेकिन एक बार जब ये लेयर बन गया है ना, तब उसके बाद में क्या होगा, वो प्रिवेंट करेगा कि अब दोबारा और ज़्यादा ऑक्सीडेशन मत हो इस मेटल का। तो एक तरीके से ये यूज़फुल है उन metals के लिए। जैसे जिंक है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट किया तो जिंक का ऑक्साइड बन गया, एल्यूमिनियम रिएक्ट किया ऑक्सीजन के साथ तो एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बन गया। अब मोस्ट ऑफ द metals जो है वो बेसिक नेचर के होते हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बताई थी, most of the metals basic nature के होते हैं, लेकिन कुछ है जो कि एसिडिक और बेसिक दोनों ही नेचर दिखाते हैं। एग्जाम्पल दिया है जिंक और एल्यूमिनियम का। जो जिंक ऑक्साइड है और एल्यूमिनियम ऑक्साइड है वो एम्फोटेरिक नेचर का होता है। एम्फोटेरिक मीन्स वो सारे ऑक्साइड्स जो कि both acidic and basic salts जो है वो फॉर्म करते हैं, ठीक है। तो द ऑक्साइड्स या फिर the metals that form both acidic and basic oxides are called amphoteric oxides. अब ये जो है उसका एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे इक्वेशन के फॉर्म में भी दिया हुआ है, ठीक। तो ये हो गया एल्यूमिनियम का ऑक्साइड। जब हम लोग एसिड के साथ में रिएक्ट करेंगे तो सॉल्ट बना रहा है, फिर ये एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बेस के साथ भी रिएक्ट कर रहे हैं तो सॉल्ट बना रहा है। तो क्या हो रहा है, अगर एसिड के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट एंड water बनाया मतलब वो खुद बेस था, और बेस के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट एंड water बनाया मतलब वो खुद एसिड था, तो वो एसिडिक और बेसिक दोनों ही प्रॉपर्टी यहाँ पे शो किया, इसलिए हम लोग उसको बोल रहे हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड। नेक्स्ट है जो कॉपर है वो कंबशन नहीं दिखाता है, लेकिन जो ब्लैक लेयर है कॉपर ऑक्साइड का वो उसके ऊपर ज़रूर डिपॉजिट हो जाता है। और कुछ सिल्वर और गोल्ड ये सारे जो metals हैं वो तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते ही नहीं है, चाहे हम लोग कितना भी हाई टेम्परेचर उनको प्रोवाइड करा दें। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चंस जो है वो अराइज होते हैं, वो ये है कि why do metals lose their lustre when left in open. जब metals को खुला छोड़ देते हैं तो उनका लस्टर कैसे गायब हो जाता है? तो रीज़न क्या है कि जो metals हैं वो क्या करते हैं, air के साथ रिएक्ट करके ऑक्साइड फॉर्म करते हैं और यही ऑक्साइड उनके ऊपर डिपॉजिट हो जाता है, जिसकी वजह से उनका लस्टर जो है वो छिप जाता है। अगर वापस इसको रब करेंगे ना तो वापस उनका शाइनी सरफेस बाहर आ जाएगा। उसके बाद why do golds and silver used in making ornaments and jewellery. अब ऑर्नामेंट्स और ज्वेलरी बनाने में इनका यूज़ क्यों होता है, क्योंकि ये हाईली मेलिएबल होते हैं और हाईली डक्टाइल होते हैं। इनका कितना भी पतला आप शीट बना सकते हैं या वायर बना सकते हैं। नेक्स्ट है आपको बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशंस लिखने हैं for the reaction of lead, magnesium, aluminium metal with oxygen. Oxygen के साथ इनका रिएक्शन बुक में आपको ऊपर मिल जाएगा आराम से, नहीं मिल रहा है तो फिर आप बताना, मैं ये बता दूंगी आप लोगों को फिर कि कैसे लिखना है। जैसे एल्यूमिनियम का बता देती हूँ, एल्यूमिनियम के लिए एल्यूमिनियम का रिएक्शन आपको ऑक्सीजन के साथ में कराना है तो ऑब्वियसली एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बनेगा। एल्यूमिनियम का ऑक्साइड होता है ए एल टू ओ थ्री। कैसे बना, तो एल्यूमिनियम का चार्ज होता है थ्री प्लस और ऑक्सीजन का होता है टू माइनस, तो इसका थ्री जो है वो हम लोग ऑक्सीजन के पास लिखे और इसका टू हम लोग एल्यूमिनियम के पास लिखे, तो ये बना है। तो ऐसे करके आपको इक्वेशंस यहाँ पे लिखने हैं। Now we saw that potassium, sodium और लिथियम आर वेरी रिएक्टिव, ठीक है, और मैग्नीशियम जो है वो थोड़ा इनसे कम रिएक्टिव है, और बाकी जो metals हैं वो तो रिएक्ट किए नहीं।
तो क्या उनका कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होगा? ऑब्वियसली होगा ना। तो air के साथ तो नहीं रिएक्ट किए। तो नेक्स्ट देखते हैं जब metals water के साथ रिएक्ट कर रहे हैं। Water के साथ जब हम लोग इसका रिएक्टिविटी पढ़ेंगे तो जो हाईली रिएक्टिव metals हैं वही सेम सोडियम, पोटेशियम और लिथियम, वो कोल्ड water के साथ भी तुरंत रिएक्ट कर लेते हैं। Water के साथ रिएक्ट करके वो हमेशा खुद का हाइड्रोक्साइड बनाएंगे और हाइड्रोजन गैस रिलीज़ करेंगे और लार्ज अमाउंट ऑफ हीट जो है वो इवॉल्व होता है, यानी कि ये जो रिएक्शन है वो हाईली एक्सोथर्मिक होता है। जैसे दिख रहा है इक्वेशन, सोडियम और water रिएक्ट करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बना, हाइड्रोजन गैस रिलीज़ हुआ और हीट। तो ये हो गया जो यहाँ पे वर्ड्स में लिखा था, सेम उसी चीज़ को यहाँ पे केमिकल इक्वेशन के फॉर्म में दे दिया है। जो लेस रिएक्टिव metals हैं जैसे कि मैग्नीशियम, वो फीबली रिएक्ट करेंगे कोल्ड water के साथ, मतलब रिएक्ट करेंगे लेकिन बहुत तेज़ी से नहीं करेंगे। लेकिन वही अगर हम लोग उसको हॉट water के साथ में या फिर स्टीम के साथ में रिएक्ट करा दें तब वो बहुत तेज़ी से रिएक्ट करता है एंड वो भी फिर वही अपना हाइड्रोक्साइड बनाएगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज़ होगा। ये जो हाइड्रोजन गैस है वो बबल्स के फॉर्म में रिलीज़ होता है। काफ़ी बार ये जो बबल्स होते हैं वो ये जो मेटल है पूरा का पूरा एक ही बार में तो नहीं ना रिएक्ट कर गया, अभी जैसे ऊपर का ही सरफेस रिएक्ट किया था, अंदर बचा है, उसी ये जो बबल्स बने हैं वो उसी सरफेस पे जाके स्टिक हो जाते हैं। अब बबल्स स्टिक हो जाते हैं उस पर, इसलिए ये जो मेटल है वो फ्लोट होने लगता है सरफेस पे। अब कुछ metals जैसे कि एल्यूमिनियम, जिंक, लेड, ये जो है वो कोल्ड water के साथ भी नहीं रिएक्ट करते हैं, हॉट water के साथ भी नहीं रिएक्ट करते हैं, लेकिन स्टीम के साथ रिएक्ट करेंगे एंड उसके बाद वो खुद का मेटल ऑक्साइड या और हाइड्रोजन गैस जो है वो फॉर्म कर लेते हैं। फाइव लिखा है यहाँ पे, फॉर्म होगा। नेक्स्ट यहाँ पे अब उसका इक्वेशन दिया है, एल्यूमिनियम और water, तो एल्यूमिनियम का ऑक्साइड और hydrogen gas, iron and water, तो आयरन का ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस। Water जो है वो गैसियस फॉर्म में लिखा है यहाँ पे, यानी कि स्टीम से के साथ हम रिएक्शन कराए हैं। Now air के साथ रिएक्शन हो गया, water के साथ रिएक्शन हो गया, लेकिन वो metals जो इन दोनों ही के साथ रिएक्ट नहीं किए अब उनका रिएक्टिविटी पढ़ेंगे। तो गोल्ड, सिल्वर, कॉपर ये जो है वो इन दोनों के साथ ही रिएक्ट नहीं किए थे, ना तो नॉर्मल टेम्परेचर पे, ना ही हीट करने पे, ना ही स्टीम के फॉर्म पे। तो अब हम लोग देखेंगे reaction of metal with acids. अब हम लोग को देखो, अब जो metals जो हाईली रिएक्टिव थे ना, जो ऑक्सीजन के साथ में और water के साथ में ही इतना विगोरसली रिएक्ट किए थे, सोडियम, पोटेशियम, लिथियम, उनको तो हम लोग एसिड के साथ रिएक्ट कराएंगे ही नहीं, ठीक है। अब बाकी metals को रिएक्ट करेंगे तो metals जो हैं वो डाइल्यूट एसिड के साथ में रिएक्ट करके सॉल्ट बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस रिलीज़ करते हैं। यहाँ क्या बना रहे थे, बेस और हाइड्रोजन गैस रिलीज़ कर रहे थे, यहाँ सॉल्ट बनाएंगे और हाइड्रोजन गैस रिलीज़ करेंगे। तो केमिकल इक्वेशंस आपको लिखने हैं मैग्नीशियम, जिंक और आयरन के डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ। मैं इनमें से एक आपको बता देती हूँ, आयरन का बता दूँ कि मैग्नीशियम का कि जिंक का। स्टार्ट मैग्नीशियम से है तो मैग्नीशियम से बता देती हूँ। एम जी, एम जी का रिएक्शन आपको कराना है एच सी एल के साथ में। अब एच सी एल के साथ रिएक्शन करेंगे तो यहाँ दिया है ना सॉल्ट बनेगा, तो मैग्नीशियम का सॉल्ट अब ऑब्वियसली यहाँ पे क्लोरीन है तो क्लोरीन के साथ ही बनेगा, तो एम जी सी एल टू बनेगा और उसके बाद हाइड्रोजन गैस रिलीज होगा तो प्लस एच टू यहाँ पे हम लोग गैस के फॉर्म में लिख देंगे। अब ये पूरा इक्वेशन तो हो गया, और क्या करना है, तो इस इक्वेशन को बैलेंस करना है। तो मैग्नीशियम यहाँ सिंगल सिंगल हम लोग को दिख रहा है, क्लोरीन और हाइड्रोजन इस साइड में डबल है और इधर सिंगल है, तो आप यहाँ पे टू लिख दो, ये हो गया आपका बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन। अब।
Does all the metal react in this manner? के सारे के सारे ऐसे ही रिएक्ट करेंगे, सब सॉल्ट एंड water बनाएंगे, सब सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस बनाएंगे, सब सेम स्पीड से रिएक्ट करेंगे कि reactivity towards acid decreases as we go down the reactivity series. ठीक है, रिएक्टिविटी सीरीज में जो मोस्ट रिएक्टिव metals हैं जो ऊपर की तरफ प्रेजेंट थे वो जल्दी रिएक्ट किए, जो नीचे की तरफ प्रेजेंट है वो देर से रिएक्ट करेंगे। जो लेस रिएक्टिव metals हैं जैसे गोल्ड और प्लैटिनम वो तो एसिड के साथ भी रिएक्ट नहीं करते हैं, मतलब डाइल्यूट एसिड के साथ वो रिएक्ट करते ही नहीं हैं, फिर उनके लिए कंसनट्रेटेड एसिड चाहिए, एकदम स्ट्रॉन्ग एसिड। तो जो कॉपर है वो रिएक्ट करेगा कंसनट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ में, तो कॉपर नाइट्रेट बनेगा और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस बनेगा और water बनेगा। अब सेम देखो, अभी तक एसिड के साथ रिएक्शन से क्या बन रहा था, तो वहाँ पे उसका सॉल्ट बन रहा था और हाइड्रोजन गैस बन रहा था, लेकिन यहाँ जब कॉपर रिएक्ट किया एसिड के साथ तो क्या बना, तो कॉपर का सॉल्ट तो बना है लेकिन नाइट्रोजन गैस बना है और water बना है। तो ज़रूरी नहीं है कि सेम प्रोडक्ट बने। अब यहाँ से दिख रहा है कि डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स भी बनते हैं। और जैसा वहाँ पे लिखा था कि गोल्ड और प्लैटिनम जो है वो डाइल्यूट एसिड के साथ भी रिएक्ट नहीं किए, कंसनट्रेटेड चाहिए, तो ये एक्वारीजिया के साथ में रिएक्ट करते हैं। अब ये एक्वारीजिया क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना। 3 पार्ट कंसनट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड और 1 पार्ट कंसनट्रेटेड नाइट्रिक एसिड को मिला के जो Solution बन रहा है उसको एक्वारीजिया बोलते हैं। थ्री इज टू वन का रेशियो है। 3 पार्ट क्या है तो एच सी एल और 1 पार्ट में नाइट्रिक एसिड, ये मिलाएंगे तो एक्वारीजिया बनेगा। इसके साथ में गोल्ड एंड प्लैटिनम जो है वो रिएक्ट करते हैं। अब यहाँ से कुछ कुछ क्वेश्चंस जो अराइज हो रहे हैं वो ये है कि write the balanced chemical equation, जो रिएक्शन दिया है उसका, जैसे reaction of calcium with water, इसका बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, और आयरन और स्टीम, ओवरऑल मेटल का रिएक्शन आपको लिखना है यहाँ water के साथ में ही। स्टीम है मतलब water ही तो है, बस वो गैसियस फॉर्म में है, तो ये आप लिखना खुद से। उसके बाद which gas is formed when aluminium metal reacts with dilute hydrochloric acid, aluminium का रिएक्शन एच सी एल के साथ कराएंगे तो क्या बनेगा, ऑब्वियसली हाइड्रोजन गैस जो है वो रिलीज होगा। इसका भी एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन आपको लिखना है। उसके बाद एक्वारीजिया क्या है, यहाँ आंसर दिया है, यहाँ से आप लिखेंगे एक्वारीजिया क्या है। Now we will see how different metals are obtained, how they can be protected from the environmental factors and how they can be mixed with other metals to increase their usefulness. यानी कि नेक्स्ट अब हम लोग को पढ़ना है कि metals जो हैं वो कैसे ऑब्टेन होते हैं, कैसे उनको इन्वायरमेंटल फैक्टर से प्रोटेक्ट किया जा सकता है एंड कैसे उसको दूसरे metals के साथ में मिक्स करके उनको और ज़्यादा यूज़फुल बनाया जा सकता है। तो ये सारा कुछ हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में। आई होप यहाँ तक आपको ये वीडियो समझ में आया, ये लेसन समझ में आया। आगे की वीडियोज़ की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thanks for watching and please do subscribe to our channel if you are new, and you may join the Telegram link given in description to stay connected with us.